Hello बच्चों, let's read the question. The question says a circular park of radius 20 meter is situated in a colony. Three boys, Ankur, Syed and David, are sitting at equal distance on its boundary, each having a toy telephone in his hands to talk each other. Find the length of the string of each phone. तो एक circular park है, ये पार्क हो गया, ठीक है। इसमें तीन बॉयज बैठे हुए हैं और तीनों, अ, इक्वल डिस्टेंस पर हैं, अ, इसकी बाउंड्री पर। तो एक की पोजीशन ये मान ली, ये हो गया Ankur, दूसरा हो गया Syed और तीसरा है डेविड। ओके, ये तीनों इक्वल डिस्टेंस पर हैं, तो हमने इनको, अ, ज्वाइन कर लिया, ये, अ, और एस टी को भी मिला लिया, ठीक है। अब इसके बाद देखिए, अ, circular park की रेडियस 20 मीटर दे रखी है, ठीक है। ये बॉयज़ की पोजीशन हो गई और, अ, इनके हर एक के पास एक, अ, एक टॉय टेलीफोन है ना, उसमें एक स्ट्रिंग लगी हुई है, तो, अ, जिससे वो एक दूसरे से बात कर सकते हैं। वो एक, अ, मतलब एक गेम है, एक टॉय है उसके थ्रू। तो ये जो ए एस, ए डी और एस डी ये तीनों बराबर हैं, क्योंकि ये डिस्टेंसेस सेम दे रखी है ना। आर्क ए एस बराबर है आर्क ए डी के इक्वल टू आर्क एस डी के। जब ये आर्क्स बराबर है तो इनके करस्पॉन्डिंग जो कॉर्ड्स हैं ना, ए एस, ए डी और एस डी, ये भी बराबर होंगी। This means A S equal to S D equal to A D, ये तीनों कॉर्ड्स भी बराबर होंगी, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग अगर हम ये देखें तो ये ट्राइंगल हमारा क्या हो गया, इक्विलेटरल हो गया। तो triangle A S D is equilateral. अब जब ये इक्विलेटरल हो गया और अगर हम ए से परपेंडिकुलर डालेंगे, ओके, तो ए से डाला गया परपेंडिकुलर एस डी को क्या करेगा, बाइसेक्ट करेगा, ठीक है। और, अ, जब ये ए से डाला गया परपेंडिकुलर एस डी को बाइसेक्ट कर रहा है, ठीक है, अ, क्योंकि उसमें होता क्या है, हमारा जो, अ, वो होता है इक्विलेटरल ट्रायंगल होता है, उसमें मीडियन और परपेंडिकुलर बाइसेक्टर सेम होते हैं। In, uh, in equilateral triangle, in equilateral triangle median and perpendicular bisector, median and perpendicular bisector are same.
दैट मीन्स अगर हम ए डी मीडियन बनाएंगे, ए की ए से अगर हम मीडियन बनाएंगे तो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर भी होगी, ठीक है। और सेंटर से डाला गया जो परपेंडिकुलर होता है वो बाइसेक्ट करता है। तो फाइनली हम ये कह सकते हैं ना कि ए से जब हम, अ, परपेंडिकुलर डालेंगे तो वो ओ से होकर के जाएगा, ठीक है, और इसको बाइसेक्ट भी करेगा। ये पॉइंट हमने मान लिया M। So perpendicular from A passes through, this is passes through O and bisect SD. SD को बाइसेक्ट भी करेगा। तो इस हिसाब से अगर हम देखें तो M हो गया मिड पॉइंट किसका, SD का। So M is mid point of SD. अब जब M SD का मिड पॉइंट हो गया तो यहाँ पर 20 मीटर दे रखी है रेडियस, OS को ज्वाइन कर लेते हैं हम, ठीक है। OS को ज्वाइन कर लिया तो OS हो गई 20 मीटर, OS हो गई 20 मीटर जो कि है ट्राइंगल इसकी, अ, सर्कल की रेडियस, ठीक है। और हमें, अ, सारी स्ट्रिंग्स की लेंथ निकालनी है, तो हमने ये मान लिया कि ट्राइंगल की जो साइड है वो 2a है। Let side of triangle ASD 2a, तो इसके according AS, AS, AD और SD ये तीनों 2a हो जाएंगे, ठीक है। तो अगर हम SM निकालें तो SM क्या हो जाएगा, 2a का हाफ हो जाएगा। ये सब मीटर में ही ले रखे हैं हमने सारी डिस्टेंसेस, ये सब मीटर में है, तो ये हो जाएगा 2a का हाफ, ओके। तो अब हमारा क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट हो जाता है कैलकुलेशंस इसके अंदर। तो SM हमारा हो जाएगा SD upon two means two A upon two, तो ये हो गया A। अब ट्राइंगल ASM में हम लगा देते हैं पाइथागोरस थ्योरम, मीन्स, uh, हाइपोटेनियस जो कि यहाँ पर AS है, AS square equal to remaining two sides कौन कौन सी हैं, AM और SM, तो AM square plus SM square, तो ये हो जाएगा two A square equal to A M square plus S M है कितना, ए, ए स्क्वायर। तो ये आ गया four A square equal to A M square plus A square, then A M square equal to four A square से ए स्क्वायर माइनस करेंगे थ्री ए स्क्वायर हो जाएगा, स्क्वायर रूट ले लेते हैं तो ए एम आ गया ए रूट थ्री मीटर, ठीक है। तो ये ए एम निकल आया। अब हम निकालते हैं ओ एम, अब हम निकालते हैं ओ एम। अगर हम अपने डायग्राम में देखें तो ओ एम को हम लिख सकते हैं ए एम माइनस ओ ए, ठीक है। और ओ ए क्या है? ओ ए है रेडियस, ओ ए है रेडियस, तो ओ ए को हम क्या ले सकते हैं? ओ ए को भी तो 20 मीटर ले सकते हैं, है ना। तो ए एम माइनस ओ ए, तो ये हो गया ए रूट थ्री माइनस ट्वेंटी मीटर, तो ये आ गया ओ एम। अब ट्राइंगल ओ एस एम में हम फिर से अप्लाई करेंगे Pythagoras theorem. Now in triangle O S M by Pythagoras theorem. Pythagoras theorem means जैसे हम पीछे भी कर चुके हैं ना कि जो सबसे बड़ी साइड होती है हाइपोटेन्यूज, इसका square means O S square बराबर होगा रिमेनिंग टू साइड के स्क्वायर के सम के, O M square plus S M square के, ठीक है। तो ये हो गया twenty square equal to A root three, जो जो वैल्यूज़ पता है सब यहाँ पुट कर देते हैं। अब इसके बाद होगा क्या, यहाँ से ए की वैल्यू निकल आएगी, ठीक है ना। और जब ए आ जाएगी तो उसका हम डबल कर देंगे तो जो ट्राइंगल की साइड है वो आ जाएगी, और जो साइड है वही तो स्ट्रिंग की लेंथ है, है ना। तो ब-, मतलब फाइनली हम ए निकालेंगे तो हमारा क्वेश्चन ऑलमोस्ट कंप्लीट हो जाएगा। तो 20 का स्क्वायर हो गया 400। अब यहाँ पर एक आइडेंटिटी यूज़ कर देंगे ब्रैकेट के अंदर हम, use identity A minus B whole square equal to A square plus B square minus two A B, इस आइडेंटिटी को यूज़ कर देते हैं। तो ये हो जाएगा 400 इक्वल टू थ्री ए स्क्वायर, भाई ए रूट थ्री का स्क्वायर थ्री ए स्क्वायर हो गया, 20 का स्क्वायर हो गया 400 minus two A root three into twenty, ये हो गया two A B plus A square. 400 और 400 हो गया कैंसिल, थ्री ए स्क्वायर और ए स्क्वायर हो गया फोर ए स्क्वायर, ठीक है। और माइनस हो गया ये, अ, ट्वेंटी टू ज़ार forty A root three, forty A root three को माइनस का हो जाएगा ना ये forty A root three equal to zero. अब यहाँ से हम फोर ए कॉमन कर सकते हैं, तो A minus ten root three equal to zero. तो, तो अब अगर आप यहाँ पर लेंगे four A equal to zero, तो four A equal to zero से हमें ए की वैल्यू क्या मिलेगी, ज़ीरो। और ए की वैल्यू ज़ीरो तो पॉसिबल नहीं क्योंकि ट्राइंगल की साइड ज़ीरो नहीं हो सकती है ना। तो side of triangle, side of triangle can not be zero, क्योंकि अगर ए ज़ीरो होगा तो, तो साइड भी ज़ीरो हो जाएगी ना। तो so this is can not be zero. तो ये ए इक्वल टू ज़ीरो तो हम एक्सेप्ट नहीं करेंगे। अब हम ले लेते हैं जो दूसरा वाला हमारा ब्रैकेट है उसको ज़ीरो के इक्वेट करते हैं। ओके, मीन्स ये ए माइनस ten root three equal to zero. अगर a minus ten root three equal to zero करेंगे तो ए की वैल्यू हमें क्या मिल जाएगी, टेन रूट थ्री मिल गई। ठीक है, तो अब हम एस डी निकाल सकते हैं ना। एस डी को क्या, एस डी का मतलब क्या है, टू ए है ना, एस डी का मतलब है टू ए। तो ये हो गया two into ten root three means twenty root three metre. तो यही हमारी आ गई स्ट्रिंग की length. So length of string, so length of each string is 20 root 3 meter. Okay, this is your answer. Fine, hope you understand it well. Thank you.